दोस्तों, आज हम बात करेंगे सोरायसिस की बीमारी के बारे में, जो कि एक बहुत ही आम बीमारी है और 16 से 45 साल की उम्र में लोगों को ज़्यादा होती है। चार त्वचा की बीमारियां होती हैं जिसमें दाद भी हो जाते हैं और खुजली भी चलती है। वो हैं एक्जिमा, सोरायसिस, फंगल इन्फेक्शन और स्केबीज या खुजली की बीमारी। इन चारों बीमारियों में खुजली चलने के कारण कई बार एक बीमारी का इलाज दूसरी बीमारी की दवाइयों से होता रहता है। इस वीडियो में मैं आपको तस्वीरें दिखाऊंगी जिससे आप पता कर सकें कि आपकी बीमारी कौन सी है, क्योंकि फंगल इन्फेक्शन, सोरायसिस, खुजली और एक्जिमा को अलग-अलग तरीके से ट्रीट किया जाता है। इसके लिए पहचानना बहुत ज़रूरी है कि आपको जो दाद और खुजली है वो किस कारण से हो रही है। सोरायसिस एक त्वचा की बीमारी है जो हमारी त्वचा की कोशिकाओं या स्किन सेल्स को तेज़ी से बनने पे मजबूर कर देती है और जब ये कोशिकाएं या सेल्स तेज़ी से बनने लगते हैं तो वे हमारी त्वचा के ऊपर गिरने के बजाय जमा होने लगते हैं। ये जमा हुए सेल्स त्वचा पर मोटे-मोटे लाल धब्बों की तरह दिखाई देते हैं, जिसके ऊपर की चमड़ी पर एक सूखी चमक चमकदार परत जम जाती है। ये एक ऑटो इम्यून डिजीज़ है, यानी कि इस बीमारी में आपका अपना शरीर ही किसी वजह से इस बीमारी को उत्पन्न करता है। क्योंकि ये बीमारी Genetic भी होती है, इसलिए अक्सर ये घर के दो तीन लोगों को होती है और ठंड के दिनों में ये ज़्यादा होती है। कई बार त्वचा को चोट लगने से, शरीर में बुखार होने से, गला खराब रहने से, अधिक शराब और सिगरेट पीने से और बहुत परेशान या स्ट्रेस में रहने से भी ये बीमारी लोगों में उभर के आ जाती है। शरीर में विटामिन डी की कमी से भी कभी-कभी ये बीमारी उभर जाती है। कई लोग जो मलेरिया की दवाई, ब्लड प्रेशर की दवाई, आयोडीन युक्त दवाई खाते हैं, उनको भी ये बीमारी अक्सर हो जाती है। क्योंकि सोरायसिस में लाल रंग के धब्बे होते हैं जिनमें खुजली होती है, इसलिए कई बार सोरायसिस को फंगल इन्फेक्शन समझकर लोग उनका इलाज फंगस की दवाइयों से करने लगते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है और बीमारी को ठीक नहीं होने देता है।
सोरायसिस के दाग सिर में, गर्दन पर, कोहनियों पर, पैरों, छाती और पीठ पर हो जाते हैं। इन धब्बों में भी खुजली चलती है और खुजाने से खून निकलने लगता है। सोरायसिस में चिकने लाल रंग के धब्बे बगल में, जांघों के बीच में और ब्रेस्ट या स्तनों के नीचे भी हो जाते हैं, यानी कि ऐसी जगहों पे जहाँ पे पसीना आता है ये चिकने लाल रंग के धब्बों की तरह दिखाई देते हैं। कई बार हाथों और पैरों के आसपास इन धब्बों में पस या मवाद भी पड़ जाता है। पर सबसे बड़ी निशानी सोरायसिस के धब्बों की होती है कि जब आप उनको खुजाएंगे तो उसमें से खून निकलने लगता है। इसके साथ-साथ जिन लोगों को सोरायसिस की बीमारी होती है उनके नाखून आड़े टेढ़े हो जाते हैं और उनमें गड्ढे पड़ जाते हैं। इस बीमारी में कभी-कभी बुखार भी आता है और जोड़ों में सूजन आ जाती है। सोरायसिस एक ऐसी बीमारी है जिसके होने से पूरे शरीर में एक तरह की कमजोरी आ जाती है और जिन लोगों को सोरायसिस होता है उन्हें अक्सर डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, आर्थराइटिस, हृदय रोग और मानसिक तनाव या डिप्रेशन की जैसी समस्याएं भी होने लगती हैं। सोरायसिस का डायग्नोसिस कोई भी अच्छा डॉक्टर उसके दाद को देख के पहचान सकता है। डायग्नोस करने के लिए उसकी एक स्किन बायोप्सी करके भेजी जा सकती है, जिससे कि उसका पक्का डायग्नोसिस बन जाता है। इसके इलाज का तरीका ये होता है कि पहले सूजन, खुजली और त्वचा को सूखने से बचाना होता है, फिर त्वचा के दाद को साफ करना होता है। इसलिए पहली बात तो ये है कि त्वचा को सूखने से बचाने के लिए नहाने का साबुन बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। साबुन त्वचा को सुखा देता है। रोज़ एक बाल्टी गुनगुने पानी में दो चम्मच सेंधा नमक डालकर उस पानी से यदि आप अच्छी तरह से नहाएंगे तो सोरायसिस के दाद ठीक होने में सहायता मिलती है। मॉइस्चराइज़र और प्राकृतिक तेल जैसे नारियल का तेल और ऑलिव ऑयल दिन में तीन चार बार लगाकर त्वचा को मुलायम रखना चाहिए। रोज़ 10 से 15 मिनट तक सुबह की धूप धूप में बैठना चाहिए। शराब, सिगरेट, कॉफ़ी कम पिएं और हर छोटी बात पर स्ट्रेस ना लें। हल्के और मध्यम सोरायसिस का इलाज क्रीम और ऑइंटमेंट से किया जाता है, जैसे अच्छी moisturising creams, salicylic acid, Retino A creams, anthralin, कोल टार और विटामिन डी क्रीम। सोरायसिस के दाग और धब्बों पर कई बार स्टीरॉयड क्रीम्स का भी इस्तेमाल करना होता है। यदि दाद बहुत फैला हुआ है तो फिर खाने की दवाई और फोटोथेरेपी यानी लाइट का Treatment दिया जाता है। लाइट थेरेपी में सूरज की धूप में बैठना या अल्ट्रावायलेट लाइट्स और लेज़र का भी इस्तेमाल होता है। खाने की दवाइयों में स्टीरॉइड्स, मीथोट्रिक्सेट, रेटिनॉइड्स, साइक्लोस्पोरिन और दवाइयाँ जो हमारे इम्यून सिस्टम को दबाती हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। घरेलू दवाइयों में एलोवेरा जेल दाग पर लगाने से और खाने से आराम मिलता है। फिश लिवर ऑयल खाने से भी सूजन और जलन सोरायसिस के दागों में कम हो जाती है। नीम और नारियल के तेल से भी जलन, खुजली और सूजन में आराम मिलता है। अंत में मैं फिर से एक बार आपसे ये कहना चाहूँगी कि सोरायसिस जैसी बीमारियों का हमारे खान-पान और लाइफस्टाइल से गहरा संबंध है। यदि आप अपनी डाइट हेल्दी रखेंगे, यानी फल, सब्जियां, दाल, चावल आदि खाएंगे, रोज़-रोज़ एक्सरसाइज करेंगे और हर छोटी बात पर स्ट्रेस नहीं लेंगे तो त्वचा की ज़्यादा से ज़्यादा बीमारियां आपसे दूर रहेंगी। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है। सोरायसिस की बीमारी के बारे में आपको कोई भी सवाल हो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिए, मैं आपको ज़रूर से अच्छे से अच्छा उत्तर देने की कोशिश करूँगी। धन्यवाद।